हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम deled entrance exam 2021 में पूछे गए सोशल साइंस के 40 क्वेश्चन करने वाले हैं और आप सभी दोस्तों चेक कीजिएगा 40 में से कितने क्वेश्चंस का आंसर आपको पहले से पता था और आप लोग अपना स्कोर भी बताइएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए फर्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया है एथनोइक एसिड का सामान्य नाम क्या है। दोस्तों एथनोइक एसिड को जो है ना हम एसिटिक एसिड के नाम से भी जानते हैं और ये सिरका होता है, ठीक है ना। अगर इसके 5 से 8% घोल को पानी में मिला दिया जाता है तो वो सिरका बन जाता है, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। स्टारफिश किस समूह का जीव है? स्टारफिश दोस्तों ये एकाइनोडर्माटा समूह का जीव है। किस वर्ग के प्राणी में शल्क के अलावा शुष्क शल्क एवं ग्रंथि विहीन त्वचा होती है? सरीसृप में। आधुनिक आवर्त सारणी में आवर्त एक में किसे रखा गया है? दोस्तों आवर्त एक पीरियड एक में गैस को रखा गया है। Next question, CO carbon monoxide का सापेक्ष द्रव्यमान कितना है? 28। प्लाज्मोडियम में किस प्रकार का जनन होता है? बहुविखंडन, ठीक है ना, मल्टीपल फिजन इंग्लिश में कहते हैं। यौगिक का डबल बॉन्ड किसमें होता है? कंपाउंड का जो डबल बॉन्ड होता है दोस्तों ये होता है प्रोपीन में। ऑप्शन ए इसका सही आंसर होगा। विद्युत परिपथ में इलेक्ट्रिक सर्किट में किसकी गति से विद्युत धारा बनती है? मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत ही आसान है। इलेक्ट्रॉन इसमें गति करता है, ठीक है ना। सरीसृप वर्ग के जानवरों की त्वचा कैसी होती है? इसका सही आंसर होगा दोस्तों शुष्क त्वचा होती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया थ्रस्ट प्रति इकाई क्षेत्र को क्या कहा जाता है? इसका सही आंसर होगा दाब कहा जाता है, ठीक है ना। और अगर आपसे पूछा जाए थ्रस्ट का एसआई यूनिट क्या होता है तो न्यूटन होता है, ठीक है ना, याद कर लीजिएगा। तो यहाँ पर आपको ध्यान में रखना है, यहाँ पर क्वेश्चन दो तरीके से पूछा जाता है। थ्रस्ट प्रति इकाई क्षेत्र को क्या कहा जाता है तो दाब कहा जाता है, और थ्रस्ट का एसआई यूनिट क्या होता है तो आपको बताना है न्यूटन, क्योंकि दोस्तों ये एक प्रकार का बल होता है, ठीक है ना। थ्रस्ट जो है एक प्रकार का फोर्स होता है। हाइड्रोजन एवं हीलियम को किस वर्ग में रखा गया है? आ गया ना यहाँ पर, इससे दोस्तों प्रथम वर्ग में रखा गया है, क्योंकि आप सभी जानते हैं प्रथम वर्ग में जो है गैस को रखा गया है प्रथम समूह में ना। आधुनिक आवर्त सारणी के प्रथम आवर्त में जो है गैसों को रखा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अंतरिक्ष यात्री को आकाश किस प्रकार दिखाई देता है? इसका सही आंसर होगा काला दिखाई देता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, आधुनिक आवर्त सारणी में आवर्त एक में किसे शामिल नहीं किया गया? तो आवर्त एक में दोस्तों धातु को शामिल नहीं किया गया, ठीक है ना, गैस को रखा गया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, द्रव्यमान संख्या का चिन्ह क्या है? दोस्तों द्रव्यमान संख्या का जो चिन्ह है ये है ए। क्वेश्चन नंबर 15 में पूछा गया है लैंगिक जनन में कौन शामिल होते हैं? तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों ए एवं बी दोनों। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 16 का सही आंसर होगा 23।
देखिए यहाँ पर दोस्तों क्वेश्चन जो है ना दो तरीके से पूछा जाता है। अगर आपसे पूछा जाए, जैसे क्वेश्चन नंबर 16 में जो पूछा गया है महिला के गैमेट में कितने क्रोमोजोम होते हैं, इस तरीके से ओनली पूछा जाए तब आपको ओनली 23 बताना है। लेकिन अगर आपसे पूछा जाए कि मनुष्य में कितने क्रोमोजोम होते हैं, केवल मनुष्य में कितने क्रोमोजोम होते हैं, ये लाइन अगर आपसे पूछा जाए तब आपको बताना है 23 जोड़े या फिर आप कह सकते हैं 46। लेकिन इस तरीके से अगर क्वेश्चन आता है तब आपको ओनली 23 ही बताना है। क्वेश्चन में पूछा गया है यदि एक तार में प्रवाहित होने वाली विद्युत धारा को दुगना कर दिया जाए तो उसका प्रतिरोध रेजिस्टेंस क्या होगा? आधा हो जाएगा, ठीक है ना। ऑप्शन बी इसका सही आंसर होगा। जलीय अणुओं द्वारा आकर्षित होने वाले समूह को क्या कहा जाता है? इसे दोस्तों हाइड्रोफिलिक कहा जाता है। अब चयन अभिक्रिया देखिए, रिडक्शन रिएक्शन, रिडक्शन में क्या होता है आप सभी जानते हैं दोस्तों, जब किसी अभिक्रिया में किसी पदार्थ में ऑक्सीजन का, ऑक्सीजन की कमी होती है, ठीक है ना, तो उसे हम रिडक्शन अभिक्रिया कहते हैं। और एक होता है ऑक्सीडेशन, ऑक्सीडेशन अभिक्रिया रिएक्शन, जिसमें ऑक्सीजन मतलब ऐड होता है, ठीक है ना। तो इसमें क्या होगा, अपचयन अभिक्रिया के दौरान परमाणु में क्या उत्सर्जित होता है, तो इलेक्ट्रॉन्स उत्सर्जित होता है। पौधा किस ऊतक के कारण लचीला होता है? केलेनकाइमा ऊतक के कारण पौधा जो है लचीला होता है। विकासवाद का सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था? देखिए दोस्तों, नेचुरल सिलेक्शन या वर्णवाद का सिद्धांत या प्राकृतिक चुनाव का ये जो सिद्धांत है ना, ये कई नामों से जाना जाता है और इसका प्रतिपादन दोस्तों चार्ल्स डार्विन ने किया था। अब इसका मतलब क्या है, तो चार्ल्स डार्विन ने दोस्तों ये कहा था कि अगर कोई जीव पृथ्वी पर, मतलब कि पृथ्वी पर बने रहना चाहता है, तो उसे पृथ्वी के वातावरण के अनुकूल खुद को जो है समय के अनुसार चेंज होना होगा, ठीक है ना। अगर कोई भी जीव पृथ्वी पर अपनी पीढ़ी को आगे बढ़ाना चाहता है तो ये कहा था उन्होंने, चेंज होना होगा। नंबर ट्वेंटी सेकेंड में पूछा गया है विद्युत पंखा विद्युत ऊर्जा को किस ऊर्जा में परिवर्तित करता है। देखिए दोस्तों, जो विद्युत पंखा जो होता है, जो फैन होता है, उसमें क्या लगा हुआ होता है, विद्युत मोटर लगा हुआ होता है, और वो किससे चलता है, तो करंट से चलता है। अब दोस्तों एक चीज आप नोटिस करेंगे, जो पंखा घूमता है ना, तो पंखा जो घूमता है वो उसमें एक यांत्रिक ऊर्जा पैदा होती है। क्योंकि देखिए मैंने आपको स्थितिज ऊर्जा और गतिज ऊर्जा के बारे में पढ़ाया था। सबसे पहले आप लोग स्थितिज ऊर्जा का मतलब समझिए। स्थितिज ऊर्जा का मतलब ये होता है दोस्तों कि किसी वस्तु की स्थिति में परिवर्तन के कारण उत्पन्न ऊर्जा स्थितिज ऊर्जा होता है, ठीक है ना। और गतिज ऊर्जा किसी वस्तु में गति के कारण उत्पन्न ऊर्जा। अब पंखा जो है ना, उसमें उसके देखिए कोई पंखा लोहे का धातु से बनाया जाता है, अब दोस्तों उसके आकार में चेंज किया गया है, ठीक है ना। अब उसको टांगा गया है तो उस, उसकी स्थिति और आकार में परिवर्तन किया गया है। अब पंखा घूमता है तो वो गति में आ जाता है। तो यहाँ पर स्थिति और गति दोनों जब योग का ऊर्जा का मिश्रण होता है ना, तो उसे हम यांत्रिक ऊर्जा कहते हैं। अब दोस्तों इलेक्ट्रिसिटी करंट, सॉरी पंखा जो है वो करंट की वजह से जो है घूम रहा है, तो वो विद, जो विद्युत पंखा है वो विद्युत ऊर्जा को किसमें चेंज किया है, वो दोस्तों यांत्रिक ऊर्जा में चेंज किया है, ठीक है ना। इस तरीके से आप लोग समझ सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया है ब्रॉन्ज किसका मिश्रण है। देखिए दोस्तों यहाँ पर आपको समझना है, ब्रॉन्ज और ब्रास इन धातुओं में अंतर है। ब्रॉन्ज जो, जो धातु होता है ना, ये ब्रास धातु से सस्ता होता है, तो इसका मिश्रण भी सस्ता ही होगा। इस तरीके से आप लोग समझ सकते हैं, ठीक है ना। तो जो ब्रॉन्ज होता है ना, ये दोस्तों कॉपर और टीन का बना होता है, कॉपर और टीन का बना होता है, ठीक ना। और जो कॉपर और एसन मतलब जो होता है टीन होता है। अब दोस्तों टीन और जिंक में कौन महंगा है? तो जिंक ज़्यादा महंगा है। और अगर आपसे पूछा जाए दोस्तों कि ब्रास किसका मिश्रण है, तब आपको बताना है कॉपर और जिंक का, क्योंकि ब्रास महंगा है, ठीक है ना, तो मिश्रण भी महंगा होगा। और अगर आपसे पूछा जाए ब्रॉन्ज, तो कॉपर और टीन का, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अवकाशोत्तक त्वचा और मांसपेशियों के बीच कौन से ऊतक पाए जाते हैं? इसमें दोस्तों पाए जाते हैं पूरक ऊतक। क्वेश्चन नंबर 25, परागकण कहाँ पर उत्पन्न होते हैं? परागकण दोस्तों ये उत्पन्न होते हैं परागकोश में। नेक्स्ट क्वेश्चन, मैग्नीशियम रिबन किस प्रकार की लौ में जलती है? इसका सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन सी, सफेद। क्वेश्चन नंबर 27, द्रव्यमान मास एवं एक्सेलरेशन त्वरण का गुणनफल क्या कहलाता है? इसका सही आंसर होगा दोस्तों बल कहलाता है, ठीक है ना, फोर्स। क्वेश्चन नंबर 28, यदि किसी लवण का पीएच मान शून्य है तो वह लवण किस प्रकार का है? देखिए दोस्तों यहाँ पर आप लोग ध्यान दीजिएगा, एक जो पीएच स्केल होता है ना, पीएच स्केल में बीच में सात लिखा हुआ होता है, ठीक है ना। पीएच स्केल जीरो से लेकर 14 तक उनका जो है नंबर होता है, पीएच वैल्यू होता है किसी सॉल्यूशन का। तो जिस भी सॉल्यूशन का दोस्तों पीएच मान सात से जितना ज़्यादा कम होगा वो उतना ज़्यादा अम्लीय होगा, और सात से जितना ज़्यादा अधिक होगा वो उतना ज़्यादा क्षारीय होगा, ठीक ना। तो जल का पीएच मान सात होता है, वो उदासीन होता है, ठीक ना, उसमें मतलब किसी प्रकार का कोई स्वाद नहीं होता। अगर हम यहाँ पर बोला क्या गया है, यदि किसी लवण का पीएच मान शून्य है, इसका मतलब ये है कि वो बहुत ही ज़्यादा जो है अम्लीय होगा, ठीक है ना। यहाँ पर इसका सही आंसर ऑप्शन ए होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, दूध से दही बनना किसका उदाहरण है? ये दोस्तों रासायनिक परिवर्तन का उदाहरण है। क्वेश्चन नंबर थर्टी का सही आंसर होगा ऑप्शन सी फोर, ठीक है ना, फोर्थ आवर्त में रखा गया है। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन, पक्षी वर्ग में किस प्रकार के त्वचा होते हैं? दोस्तों पक्षी वर्ग में जो है ना बी एवं सी दोनों प्रकार के त्वचा होते हैं, मतलब शुष्क एवं ग्रंथि विहीन। नेक्स्ट क्वेश्चन, निष्क्रिय गैस को किस समूह में रखा गया है? जो निष्क्रिय गैस है दोस्तों इसे रखा गया है समूह आठ ए में। पुरुष में कितने डैश होते हैं? ऑप्शन बी इसका सही आंसर होगा दो। नाइक्रोम किसका मिश्र धातु? देखिए दोस्तों नाइक्रोम जो है ना ये निकल, क्रोमियम, मैग्नीशियम और आयरन का मिश्र धातु है, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन, यदि किसी नमक का पीएच मान 14 है तो वह नमक किस प्रकार का होगा? देखिए दोस्तों वो नमक जो है ना, देखिए मैंने आपको बताया था जिस भी विलयन का पीएच मान सात से अधिक होता है, जितना ज्यादा अधिक होगा उतना ज्यादा क्षारीय होगा, ठीक है ना, और जितना ज्यादा कम होगा सात से उतना ज्यादा वो अम्लीय होगा। तो यहाँ पर आप लोग देख लीजिए इसका सही आंसर ऑप्शन बी होगा, कमजोर एसिड एवं सशक्त बेस, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। प्रोपाइन में किस प्रकार का बंधन होता है? प्रोपाइन में दोस्तों जो बंधन होता है ये होता है त्रिबंध होता है, ठीक है ना, थ्री बॉन्ड। नेक्स्ट क्वेश्चन, पुरुष में कितने अंडकोश होते हैं? तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों दो। नेक्स्ट क्वेश्चन, ऊर्जा का संरक्षण नियम के अनुसार इनमें से कौन सा ऑप्शन सही है? तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन डी, क्योंकि ऊर्जा जो है ना ये ना तो दोस्तों उत्पन्न होता है और ना ही नष्ट होती है, ठीक है ना। ऊर्जा का एक रूप से दूसरे रूप में परिवर्तन हो सकता है, मतलब चेंजेस होता रहता है, ठीक है ना। तो ये उपयुक्त में से सभी जो है इसका सही आंसर होगा। शीतलन का नियम का प्रतिपादन किसने किया था? शीतलन का नियम का प्रतिपादन दोस्तों न्यूटन ने किया था। इसे हम इंग्लिश में न्यूटन्स लॉ ऑफ कूलिंग कहते हैं।